नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harish Academy में। हूं हरीश और आज मैं आपके लिए लाया हूं बीजगणित का Part-4। इससे पहले हम पार्ट 1 2 3 देख चुके हैं, जिसमें हमने सबसे पहले बीजगणित के बेसिक को समझा था कि आखिर बीजगणित है क्या। इसके बाद सेकंड पार्ट में हमने उसके बहुत सारे फॉर्मूले थे उनको डिस्क्राइब किया था कि आखिर ऐसे फॉर्मूले क्यों बने हैं। इसके बाद थर्ड पार्ट में हमने उसका बेसिक कवर किया और अब हम आपके लिए लाए हैं Part-4 और इसमें हम थोड़ा सा एडवांस पढ़ेंगे, थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चन पढ़ेंगे कि जो मैक्सिमम एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं ये पहला question, x plus one upon x equal to two हो तो x की power thirty seven plus one upon three one यानी x की पावर इकतीस का मान क्या होगा। तो इस टाइप से यदि क्वेश्चन आता है तो हमें उसको कैसे सॉल्व करना है। देखने में अगर आप इसको देखेंगे तो आप यहीं से घबरा जाएंगे कि यार वैसे भी यहाँ पर एक बटे एक्स लिखा है और ऊपर से ये इसका मान पूछ लिया और हमें x का मान जब तक पता नहीं चलेगा तब तक हम इस टाइप के क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे और इस कंडीशन में हमारे पास x का मान निकालना थोड़ा सा टफ हो जाएगा, क्योंकि ये इसको निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, x का स्क्वायर यानी इसको सबसे पहले किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, समीकरण में, वर्ग समीकरण में, जो कि हम इस पार्ट के बाद अगले दो तीन पार्ट में उसको भी हम पढ़ेंगे, जो कि हमने बताया था कि एक चर वाले समीकरण और दुई चर वाले समीकरण, तो उन समीकरणों को इसके बाद हम हल करेंगे और बताएंगे कि कैसे। तो मतलब इसमें क्या होगा, इसका एक समीकरण वर्ग समीकरण बन जाएगा, उससे x का मान निकलेगा, फिर इसमें पुट करेंगे तब कहीं इसका मान निकलेगा, अगर हम इसकी प्रॉपर तरीके से बात करें। लेकिन हमें इतना सब नहीं करना। सबसे पहले आपको देखना है कि अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है कि x plus one upon x बराबर दो, तो सबसे पहले देखना है कि यहां दो दिया है और बीच में लगा है प्लस। दो चीजें देखना है, क्या देखना है, बराबर के बाद लगा है अगर दो और यहां पर बीच में लगा है प्लस यानी जोड़, तो अगर हम यहां पर ऑटोमेटिक अपने से x बराबर एक रख दें तो क्या होगा, यहां पर x बराबर एक रख देंगे प्लस एक बटे और x बराबर एक रख दिया बराबर दो, तो देखो ये प्रूफ हो गया, मतलब एक प्लस एक बराबर दो, मतलब हकीकत में क्या है, x का मान यहाँ पर एक ही है। क्लियर। तो यहां से हमने एक बार चेक कर लेना है, मतलब चेक क्या, अगर दो लिखा हुआ है और बीच में प्लस लिखा है, यहाँ चाहे कितने की पावर चढ़ जाए, चाहे इसके कितने की भी पावर चढ़ जाए, इसका मान तो दो ही होना है, तो वहां ऑटोमेटिक आपको क्या मानना है, x बराबर एक। क्लियर। जैसे कि यहीं पर अगर x की पावर पंद्रह होता और प्लस एक बटे x की पावर पचास भी होता, ठीक है, तो और बराबर दो दे दिया, तो देखो अगर x का मान एक रखेंगे तो x की पावर पंद्रह प्लस एक बटे एक की पावर पचास, मतलब क्या होना है, एक प्लस एक बराबर दो, दो ही होना है। तो कहने का मतलब अगर बीच में प्लस लगा है और x की पावर कितना भी हो और एक बटे x की पावर कितनी भी हो और बराबर दो है, तो वहां x का मान हमेशा एक ही होगा। और ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आपको इसका मान भी यहाँ पर x की चाहे कितनी भी पावर चढ़ा दे, अब यहाँ पर x का हम मान रख देंगे, x का मान कितना है एक, तो x की पावर 37 प्लस एक बटे x की पावर मतलब एक की पावर 31 बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से एक आ गया प्लस यहाँ से एक आ गया मतलब दो, आंसर क्या आ गया आपका दो। तो ये बिल्कुल सिंपल सी बात है, सिर्फ आपको दो चीजें याद रखनी है कि अगर बराबर दो है और बीच में प्लस लगा है तो, तो यहाँ पर x का मान हमेशा क्या आएगा, एक ही आएगा, चाहे इसमें कितने की भी पावर हो इसमें कितने की भी पावर हो, बस क्लियर। अभी हम और अगले क्वेश्चन देखेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये अगला क्वेश्चन है कि यदि x की पावर सत्रह, अब देखो x की पावर कितना हो गया सत्रह, तो और एक बटे प्लस में एक बटे x की पावर अठारह बराबर दो, तो क्या मिल गया हमें, दो मिल गया और बीच में प्लस मिल गया, मतलब क्या हुआ एक की पावर सत्रह और प्लस एक बटे एक की पावर अठारह बराबर दो, एक प्लस एक बटे एक बराबर दो, मतलब x का मान कितना हो गया, x का मान हम क्या मानेंगे एक। ये हम अपने आप से रखना है, तो ये लॉजिक है, ये प्रूफ है। अगर आप इसको सॉल्व ही करेंगे ना वर्ग समीकरण बना के तो x का मान एक ही आएगा, इसलिए अपन को सॉल्व नहीं करना, बस ये दिमाग में बैठा लेना है कि अगर बराबर दो है तो यहाँ x का मान एक मानना है, रख के देख लेते हैं और प्रूफ हो जाएगा कि दो बराबर दो, तो हमारा मान सही है। क्लियर। अब x के स्थान पर हमें मान रख देना है, तो यहाँ x का मान क्या रख दिए एक, एक के ऊपर तेरह की पावर प्लस एक बटे एक के ऊपर तेरह की पावर, तो ये क्या हो जाएगा एक प्लस एक बराबर दो, तो ये आ गया आंसर। क्लियर। बस आपको दो चीजें देखना है कि पीछे प्लस लगा हो और बराबर दो रखा हो तो वह x बराबर एक का मान पुट करके लिख देते हैं। अगर इसका मान दो के बराबर है तो मतलब सही है हमारा x बराबर एक ही है यहाँ पर, और x बराबर एक आ गया तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर दी। क्लियर। अब देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। ये अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर भी क्या है बराबर में दो दिया है, ठीक है ना। मैं यहाँ दो तीन टाइप से इसको बता रहा हूं ताकि आप उसमें कभी भी कंफ्यूज ना हो। बराबर के बाद क्या रखा है, यहाँ दो रखा है, x की पावर 47 और यहाँ पर x की पावर 47, मतलब क्या हमें दो चीजें मिल गई, प्लस भी लगा है और बराबर के बाद दो, मतलब x बराबर क्या होगा एक ही होगा। अगर अपन को चेक करना है सही है कि नहीं तो रख सकते हैं एक की पावर सैतालीस और प्लस एक बटे एक की पावर सैतालीस, तो एक प्लस एक बराबर दो, मतलब हमारा x बराबर एक सही है। ठीक है, अब x बराबर एक आ गया तो इसका मान ज्ञात करना है तो यहाँ रख दो, x के स्थान पर एक रखना है तो एक के ऊपर अड़तालीस, ठीक है, और प्लस नहीं लगा यहाँ पर माइनस लगा तो माइनस लगा दिया, एक बटे एक के ऊपर अड़तालीस तो यहाँ पे अड़तालीस लिख दिया, बराबर क्या हो जाएगा एक माइनस एक बराबर जीरो, यही तो है आंसर।
क्लियर? तो ये बिल्कुल फेवरेट है SSC का। SSC cgl हो चाहे vypam हो चाहे किसी भी स्टेट का एग्जाम हो, तो ये बिल्कुल फेवरेट बन गया था कि ये वाला क्वेश्चन तो पूछते ही है, अगर वो algebra में पूछेगा तो। और ये बिल्कुल सिंपल से होते, अगर आपने इसको नहीं पढ़ा तो आप कैसे सॉल्व कर पाएंगे, कंफ्यूज में रहेंगे। आपने कभी पढ़ा ही नहीं होगा तो कैसे पता चलेगा आपको कि ये इतना इजी है। तो कम से कम एक बार आपको पता तो चले कि ये इतना इजी है। क्लियर? अब देखते हैं हम अगले टाइप के क्वेश्चन। ये अगला टाइप का क्वेश्चन है कि जब बराबर तीन हो, x plus one upon x बराबर तीन हो, तो x की पावर चार प्लस एक बटे x की पावर चार का मान ज्ञात करो। अब इस टाइप से अगर क्वेश्चन है, सपोज दैट दो नहीं आया तो आप क्या करेंगे। अब हम आते हैं इसके बेस पे। सबसे पहले हमें देखना है कि देखो हमें क्या चाहिए, x की पावर फोर वन अपान x की पावर फोर का मान ज्ञात करो। या अगर इसी को इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है, मैंने दो टाइप ले लिया है इसी में, कि पहले वर्ग वाला हम बता देते हैं कि अगर उसने ये वाला पूछ लिया कि x की x का square plus one upon x का स्क्वायर बराबर ज्ञात करो, या हो सकता है x का four plus one upon x का फोर ज्ञात करो। दो क्वेश्चन यहाँ पे बनाया है मैंने, एक पहला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन। तो पहले इस वाले को देख लेते हैं, वर्ग वाला, फिर फोर वाला देखते हैं। तो देखो यहां पर अगर हम दोनों साइड का वर्ग कर दें इस वाले में, तो वन अपान एक्स का होल स्क्वायर कर दें और बराबर तीन था तो तीन का भी वर्ग हो जाएगा। ठीक है, अभी मैं इसमें ट्रिक भी बताऊंगा, लेकिन पहले हम इसके बेस को समझें। क्लियर? अब हमने दोनों साइड का वर्ग कर दिया तो यहां क्या होगा, x का स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर और प्लस क्या होगा टू ए बी। ए का मान क्या है x और b का मान कितना है एक बटे एक्स। वही होता है ना, a प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर a का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B. ठीक है, तो ये लिख दिया हमने और बराबर तीन तरका यहाँ नौ हो गया। ठीक है, तो देखो यहां से ये कैंसिल हो गया, तो ये क्या हो गया x का square plus one upon x square बराबर क्या आ गया नाइन, और इस साइड जाएगा माइनस दो बराबर क्या आ गया सात। वो हमें क्या चाहिए था, यही तो चाहिए, x square plus one upon x का स्क्वायर। तो ये आ गया आपका सात, ये आ गया आंसर। तो यहाँ पर देखो वही फॉर्मूला यूज हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर जो हमने पहले दूसरे वीडियो में डिस्क्राइब किया था कि इसका मान क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और प्लस टू ए बी। तो ये फॉर्मूला उसमें यूज हो गया और आपको कुछ नहीं, सीधे सीधे दो लाइन में आंसर आ गया। ठीक है, अब इसमें देखते हैं अगर उसने भैया स्क्वायर वाला नहीं पूछा, फोर की पावर पूछ लिया कि x की power four plus one upon x की पावर फोर का मान ज्ञात करो, तो कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए अब क्या करना पड़ेगा, अब हम इसमें दोनों साइड का वर्ग कर देंगे, एक बार और वर्ग कर दिया हमने दोनों साइड का, तो यहाँ क्या हो जाएगा x का फोर होगा कि नहीं, a का वर्ग प्लस b का वर्ग, तो हो जाएगा एक बटे x का फोर, क्योंकि इसके ऊपर पावर चढ़ जाएगी ना, तो a का वर्ग प्लस b का वर्ग plus two A B, two into एक बटे एक्स का टू, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि a क्या है a और b क्या है ये, तो टू ए बी, ठीक है, बराबर क्या था सतैया उनचास।
क्लियर? अब देखो यहाँ पर फिर से क्या हो गया, x की power four plus one upon x की पावर फोर, और ये दो इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, उनचास में दो माइनस हो जाएगा, मतलब क्या आ गया आपका फोर्टी सेवन आंसर आ गया। मतलब देखो स्क्वायर पूछे तो एक बार यहाँ तक आ गया, अगर फोर पूछा तो एक लाइन और चला गया, एक बार और स्क्वायर कर दिया तो ये आ गया फोर का मान। तो मतलब देखो दोनों यहाँ पर क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिए, चाहे स्क्वायर वाला पूछे और चाहे फोर वाला पूछे, ऐसे चलता जाएगा। अब अगर आठ वाला होता तो एक बार और स्क्वायर कर देते। तो कहने का मतलब मेरा कि इस टाइप से अगर क्वेश्चन कोई भी पूछ ले तो आपको ये आना चाहिए। अब इसमें देखो एक चीज आपको समझ में आ रही होगी यहाँ पर कि यार देखो इसका वर्ग किया, अगर हम यहाँ इतने तक की बात करें, मैं आपको बिल्कुल इसका सीधा सीधा कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। अगर आप इसको एक मिनट के लिए सोचें कि देखो इसने इस साइड बार किया, इस साइड बार किया, तो बार बार क्या हो रहा, इसका वर्ग किया, मतलब इस साइड जो भी अंक आए, ये आपका तीन आया था ना, यहाँ कुछ भी अंक आ जाए आपका, पांच आ जाए, दस आ जाए, पंद्रह आ जाए, उसका क्या किया अपन ने, वर्ग किया, ठीक है, और क्या कर दिया, दो को फिर माइनस कर दिया, यही किया ना। देखो इसका वर्ग किया और दो को माइनस कर दिया। अब ये यहाँ, यहाँ पर देख लेते हैं इसी टाइप से, यहाँ क्या था, सात हो गया था नेक्स्ट स्टेप में, इस साइड बराबर में क्या हो गया था, सात हो गया था नेक्स्ट स्टेप में, और सात के बाद हमने क्या कर दिया, उसका वर्ग किया तो उनचास हो गया, फिर दो माइनस कर दिए। मतलब एक ट्रिक हमारे पास आ गई, कौन सी ट्रिक आ गई कि इसको अगर हम के मान लें थोड़ी के लिए, तो बराबर के बाद जो भी चीज आएगी उसका हमें करना है स्क्वायर और करना है माइनस दो, तो आ जाएगा आपके पास आंसर। मतलब अगर इस टाइप से क्वेश्चन आता है x plus one upon x बराबर थ्री, तो x का square plus one upon x square बराबर क्या होगा, तो आपको करना कुछ नहीं है, जो लास्ट में संख्या दी हो बराबर में उसको करना है स्क्वायर और माइनस कर देना है दो, यानी नौ माइनस दो बराबर सात, ये आंसर। कुछ नहीं करना आपको, सीधे सीधे, क्यों, इसी से हमने देखा और इसी से हमने ट्रिक बनाई है, कोई अलग से ट्रिक नहीं बनती, बस इन्हीं से सॉल्व करते करते ऑटोमेटिक ट्रिक बनने लगती है। जैसे कि इसमें अब जैसे कि मान ली फोर वाला पूछ लिया तो भाई हम सात वाला, मतलब अब क्या आ गया, सात आ गया, तो एक बार क्या करेंगे, सात सतैया उनचास और माइनस दो, यानी सात का वर्ग माइनस दो, मतलब कितना आ गया, फोर्टी सेवन। अगर मान लीजिए आठ पूछ रहे था कि x की पावर आठ प्लस वन अपान x की पावर आठ का मान ज्ञात करो, तो क्या करते, बस यहाँ सैतालीस आ गया, सैतालीस का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस दो कर दो, ये वाला आंसर आ गया। बस इस टाइप से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर।
अब देखते हैं हम अगला टाइप। ये अगला क्वेश्चन है, उसी टाइप से क्वेश्चन है, एक बार और मैंने उसको ले लिया है ताकि थोड़ा सा और रूटीन में आ जाए। जैसे कि ये यहाँ पर क्या है, इसको क्या मान लिया हमने, के मान लिया, तो इसका मान कितना है, 20 है। तो हम क्या करेंगे, 20 का स्क्वायर, क्योंकि x square plus one upon x square का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो 20 का स्क्वायर कर दिया और माइनस क्या करना है, 2, तो कितना हो जाएगा 400 और माइनस 2 मतलब कितना आ जाएगा तीन सौ अंठानवे, इसका आ जाएगा आंसर। क्लियर। जैसे कि ये वाला भी उसी टाइप से है। अब यहाँ पर थोड़ा सा क्या हो गया, यहाँ पूछ लिया 3 की पावर। अभी तक हमने क्या पढ़ा, 2 की पावर, 4 की पावर, 8 की पावर। लेकिन अगर उसने पूछ लिया x की 3 की power plus one upon x की 3 का पावर का मान ज्ञात करो, और यहां पर दिया है x plus one upon x बराबर 10, तो हम इस टाइप से यदि क्वेश्चन आते हैं तो उनको कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि यहां पर अभी तक हम क्या करते थे, दोनों ओर का वर्ग करते थे, लेकिन अब हमें कितने की पावर चाहिए, 3 की पावर। तो हम क्या करेंगे, x plus one upon x का क्यूब कर देंगे दोनों पक्षों का, तो इस साइड का भी क्यूब करना पड़ेगा। क्लियर, दोनों पक्षों का क्या है, क्यूब करने पर, तो इसका मान क्या होता है, ये a प्लस बी का होल क्यूब बराबर क्या होता है, हम अच्छी तरह से जानते हैं कि a का क्यूब प्लस बी का क्यूब, ठीक है, और प्लस थ्री ए बी और a प्लस बी, यही होता है ना। ये हम दूसरे वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से इसको डिस्क्राइब कर चुके हैं। क्लियर। तो यहां पर हम यही मान रख दे कि a का क्यूब प्लस बी का क्यूब मतलब एक बटे एक्स का क्यूब और प्लस ये थ्री, और a का मान कितना है x और b का मान कितना है एक बटे एक्स, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। और अब कोष्टक के अंदर क्या बचा, x plus one upon x, एक हजार, क्योंकि दस का क्यूब है तो एक हजार आ गया। अब देखो इसका मान हमारे पास ऑलरेडी दिया है दस दिया है ना, तो हम यहां पर दस लिख सकते हैं ना, तो x का cube plus one upon x का क्यूब, ठीक है, प्लस थ्री और इसका मान है दस, तो गुणा कर दिया हमने दस और बराबर क्या हो गया, ये एक हजार, तो वैसे के वैसे लिख दिए। क्लियर। तो यहां से मान क्या आ जाएगा, x का three plus one upon x की थ्री बराबर ये इस साइड आ जाएगा, तो एक हजार में से कितना माइनस हो जाएगा तीस, और बराबर आंसर क्या आ जाएगा नौ सौ सत्तर, यही आएगा ना आंसर। और पूछा क्या है, यही x का cube plus one upon x का क्यूब बराबर आ गया नौ सौ सत्तर।
तो ये तो हो गई लॉन्ग मेथड, ये तो मतलब बेस है कि ऐसे अपन को सॉल्व करना है। अब इसकी हम ट्रिक क्या बना सकते हैं, आप खुद अगर दिमाग लगाओगे, जैसा कि हमने अभी ट्रिक बनाई थी, तो इसमें भी आप ट्रिक ऑटोमेटिक बना सकते हैं। कैसे, हमने क्या किया, देखो इसका किया हमने क्यू किया था, एक हजार लास्ट तक चला, देखो यहां भी चला। तो सबसे पहले क्या करना है, एक हजार जो लास्ट में के है उसका करना है हमें क्यू, अगर क्यू वाला मान पूछता है, ठीक है, और माइनस करना है किससे, तीस से किया था, तीस का मतलब तीन, तो तीन लिख दो, और ये दस क्या है, ये के ही था ना, तो के दस का मान क्या था, ये किसका मान है, इसको हमने के मान लिया है, तो के का क्यू मतलब के का क्यू, माइनस लगा तो माइनस लगा दिया, और थ्री और के का मान क्या है दस, मतलब दस का गुणा किया था ना, तो ये आंसर आ जाएगा इस वाली ट्रिक से। ये किसके लिए ट्रिक है, अगर वो क्यू का मान पूछ रहा है, x का q plus one upon x का क्यू का मान पूछ रहा है, कैसे इसमें मान रख के भी आप देख सकते हैं। के का मान कितना है दस, ठीक है, तो दस का क्यू माइनस थ्री और दस, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका एक हजार और माइनस तीस बराबर क्या आ गया, वही नौ सौ सत्तर, ये हो गया आंसर। मतलब अगर आपको ऐसा दिख जाए जिसमें x plus one upon x बराबर दस दिया हो और x का q plus one upon x का q का मान ज्ञात करना हो, तो आपको ये वाला फॉर्मूला या ये वाली ट्रिक कह लो अप्लाई कर सकते हैं। और क्यों कर सकते हैं वो हमने यहां पर बेस में अच्छी तरीके से हमने समझ लिया। क्लियर। अब देखते हैं हम अगला टाइप का क्वेश्चन। अब ये अगला टाइप है कि जब अगर मान के चलो यहाँ x plus one upon x के फॉर्मेट में ना दिया हो, यहां पर ऑलरेडी दिया हो x का square plus one upon x square बराबर सेवन, तो x का cube plus one upon x का क्यू का मान ज्ञात करो। या यहां पर कुछ और भी दे सकता था, x की power four plus one upon x की पावर फोर का मान ज्ञात करो, या यहां की भी घात चेंज कर सकता था, यहां की भी घात चेंज कर सकता था। तो ये अभी आगे हम और डिस्क्राइब करेंगे तो आपको और एकदम क्लियर हो जाएगा। पहले तो हम इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें x के फॉर्मेट में। मतलब कहने का अगर x का स्क्वायर आ गया, x का फोर आ गया, x का थ्री आ गया, यहां कुछ भी आ जाए तो पहले इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा सिंपल x के फॉर्मेट में। क्लियर, तब कहीं हमारा काम बन पाएगा। क्यों? क्योंकि अगर सपोज दैट यहां x plus one upon x बराबर सात दिया हो तो इसका मान ज्ञात करने के लिए पूछता तो आप सीधा फॉर्मूला लगा सकते थे, k का q माइनस थ्री के लिख सकते थे ना कि। फिर सिर्फ हमें अभी दिक्कत कहां आ रही कि ये वर्ग में है, तो इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं x के फॉर्मेट में। कैसे करेंगे आइए देखते हैं। एक काम यहां पर हम कर सकते हैं, x का square plus one upon x का स्क्वायर, अगर हम यहां पर प्लस दो कर दें, ठीक है, और इस साइड भी हम प्लस दो करना पड़ेगा क्योंकि अगर यहां किया तो यहां भी करना पड़ेगा।
अगर आपको इतना समझ में आ गया तो हमारा काम बन गया। ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, मतलब क्या, देखो एक्स का स्क्वायर लिखा प्लस एक बटे एक्स स्क्वायर प्लस टू और ए का मान रख दिया, का मान एक्स मान लें और एक बटे एक्स, तो देखो ए से ए कैंसिल हो गया, बराबर क्या आ गया सात प्लस दो है ये। मतलब कहने का मतलब देखो एक्स स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब एक बटे एक्स, ठीक है, प्लस टू ए बी हो गया, मतलब ये फॉर्मूला अप्लाई हो गया। तो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ गई एक्स और बी की वैल्यू कितनी आ गई एक बटे एक्स। ये मान किसके बराबर है, इसके बराबर, और ये क्या हो गया सात आठ नौ हो गया कि नहीं हो गया। दोनों ओर का क्या कर ले हम, वर्गमूल कर ले, मतलब ये वर्ग हटाना है ना हमें, तो यहां से x plus one upon x क्या हो जाएगा थ्री, बस हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब तो हम इसको बड़ी आसानी के साथ निकाल सकते हैं, हम ये पढ़ ही चुके हैं कि अगर x plus one upon x बराबर तीन है तो x का cube plus one upon x का क्यू का मान ज्ञात करो, तो यहाँ ये वाला फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं। मतलब क्या करना पड़ेगा, तीन का क्यू मतलब तीन का नौ अठारह नौ तीस सत्ताईस और माइनस तीन का तीन में गुणा तीन का नौ, ठीक है, तो बराबर क्या आ गया अठारह। यह आ गया आपका आंसर। कैसे, वो मैंने पिछले वाले वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से बता दिया आपको, क्या कि k का स्क्वायर और माइनस थ्री के क्यों करते हैं ये ट्रिक, हमने बता दिया था, उसको डिस्क्राइब कर दिया था। या आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो इसको आप ऐसे कर दो, ऐसे इसका क्यू और इसका क्यू कर दो, तो आपका आंसर आ जाएगा। Thank you दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मुझे एक बार जरूर बता दिया करें, कमेंट करने में आपका कुछ नहीं जाता, मुझे एक बार कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कितना हेल्पफुल रहा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, अगर आपको वीडियो अच्छा ना लगे तो बिल्कुल लाइक मत करिए, लेकिन प्लीज मुझे जरूर बताइए कि इसमें क्या मैं इंप्रूव करूं, कैसे मैं आपके लिए और बेस्ट से बेस्ट कैसे कर सकता हूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।